दोस्तो बेशे तो जब भी खुबशुरुत बादियों और पाहडों की बात होती है तो जामु कास्मिर का जिक्रव सबसे पहले होता है। हिमालों की गोध में बसा जामु कास्मिर अपनी प्राकुर्ति की सुन्दर्ता के लिए दुनिया भर में बेस्ट डेस्टिनेशन है। लेकिन कास्मिर की बादियों को ओड़ी सेके ए हिल स्टेशन टपर देते हैं। इन हिल स्टेशन की खुब सुरूती देखने के बाद आपको कास्मिर जैसा में सुस होगा। आए जानते हैं आखिर कोन-कोन से ए हिल स्टेशन है। नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है संजय और आप देख रहें मेरा यूटूब चानल ट्राभल का निवान। दोस्तों ओडिशा में आप अपनी हिल स्टेशन भ्रमन की शुरूआत महेंद्रगरी हिल स्टेशन से कर सकते हैं। ओडिशा के गजपती जिले में महेंद्रगरी मवजुद है जो की हर तरफ से घने जंगलों और पहाडों से घिरा हुआ है। यहां आप जिबजंतों की अलग-अलग प्रजात्यों को देख सकते हैं। इस हिल स्टेशन के सामने कुछी दूरी पर फिले निले समुद्रों को देखने का मजा ही कुछ और है। तो जब भी ओडिशा आए महेंद्रगरी जरूर घूम कर जाए। नमबर दो पर है दारींग बाडी ओडिशा में एसे बहुत से हिल स्टेशन है जो कास्मीर की बात्यों को टक्कर देते हैं। उन मेंसे एक है दारिंगबाडी हिल स्टेशन, दारिंगबाडी हिल स्टेशन को ओडिसया का कास्मिर कहा जाता है, ये एक चोटा सा बेहुत खुपसुरत स्टेशन है, जहां मवजुद प्राकृतिक खुपसुरती कास्मिर की याद दिलाती है, दारिंगबाडी कफी के बगा कानाल में कोई हिंदू देवित्यवुताओं के मंदिर है लेकिन सबसे प्रसिद यहां कपलास मंदिर है इसे प्राचिन कलिंग बास्तु कला का हिसब से बनाए गया है यहां मुझ्जूद प्राकुतिक खुशुर्ति आपके दिलो दिमाग में बस जाएगी इसलिए अगर आपके लिए बेहतर डेस्टिनेशन होगा नमबर चार पर दखन ओडिशा के कोरापुट जिला में बनी देव माली इगल स्टेशन एक अलगी नजारा पेस करती है यह देखने में बहुत सुन्दर होने के साथ अपने सांत बाताब्रण से किसी कापी दिल आसानी से जितने क का काम करती है चारो तरो फेले हरियाली हरे भरे माईदान जर्ने अपनी खुब शुरूती हर जगों फेलाने का काम करती है इसे ओडिशा की सबसे उंची पाहडी माना गया है बात इस पाहडी की उंचाई की करे तो एक करीब 5,484 फीडी उंची और करीब 8,534 बर्ग में ब का सोक है उन्हें देवमाली पाहाडी में घुमने चरूर जाना चाहिए यहां के खुब शुरूत जर्ने और गेहरी तंग घाटियां चारो तरो फर्याली किसी का विध्यान अपनी और खिचने का काम करते है यहां पर बना डूडुमा जर्ने का नजरा देखने योग्यों ह पर गंधमार्तन हिल स्टेशन भारत के ओडिशाराज के बर्गर जिले मेश्ती थे यह पाहाडी अपने असद्य जड़ी बुटियों के लिए प्रसीद है भारत्यों बनस्पदी सर्वेख्रण ने असद्यों मुल्य की 220 पोध की प्रजात्यों के अस्तिद की सुचना दी है हालाकी स्टानियो लोगों का दावाहे की इस स्केत्रों में असद्यों पोध की 500 से अधिक प्रजातियां है यहां गंधमार्तन के दोनों और दो अर्बेदिक कोलेज और होस्पिटाल है एक बर्गर जिले में और दूसरा बलांगिर में बोव पाहडी कभी अपनी बोधोसं के अब से स्पाई जाती है गंधमार्तन हिल में रेकिंग बास्ता में एक संब्रूत अनभव है क्योंकि पूरी घाटी में बेहती जल धराये और बेहत सुंदर परिवेश है जंगल की प्राकृत की सुंदरता काबिले तारिफ है क्योंकि ये पूरी तरस से हरे भरे जंगलो और उस खुबसूरत हरबल पोधे और फूल से घिरा हुआ है